अफगानिस्तान सरकार गठ्षन से पहले तालिबान का दावापन जिशीर में किया कब्जा भारतीय मुसल्मानों पर तालिबान का बड़ा बयात कहा हमारी धर्टी का अस्तमाल करने के इजासत नहीं पियम मोदी इस महीने जा सकते हैं हमारी का बाइडिन के राश्रपती बनने के बाद होगी पहली मुलाकात पियम ने अब उधावी की क्राउन प्रिंस से की बात आतंगवात समेथ कई मुद्दों पर हुई चर्चा काबुल में महीलाओं ने अपने अधिकारों के लिए लगाए नारे कहा हम 20 साल पहले वाली औरते नहीं पियम मोदी के चर्ण दिन को खास बनाने के तैयारी 17 सितंबर से 7 अक्टूबर तक समर पड़ अभियान चलाएगी बीजेपी दिली में सुभा से बाद चारी मुंबई के कई इलाके बेहाल मौसम विभाग ने चारी किया अलर्ड जम्मू कश्मीर में 46 गंटे बार मुबाइल सेवा हुई बहाल इंटरनेट सेवा कल दो पहर से होगी शिरू मनीश नर्वाल और सेहराज अधाना से पिया मोधी ने की बात मेडल जीतने पर दिवधाई दिलीप घोश ने बोला सियम ममता पर हमला कहा सीयम बने रहने के लिए चुनाओ पर अड़ी किसानों किसम अर्थन में शिरूमणी अकाली दल का बड़ा एलान एक सप्ताह के ले रद्द की रह लिया सुप्रीम कोट की नई जजो को किया सम्मानित कानून मंत्री किरेन रेजजु सीजे आई भी कारिक्र में हुए मौजूद यूपी के सिधार तगर में बार से हाहकार प्रभावित इलाकों का सीम योगी ने किया हवाई सर्वेक्षन फिर उजबाद में वायरल बेंगू का कहर घरों पर ही इलाज कराने को मजबूर मरीज हिमाचल के साथ जिलों में भारी बारिश की संभावना मौसम विभाग ने जारी किया ये लोवलट रवस्ती में भीशर सड़क दुरगटना पाच की मौथ शवों के धेर पर सोया हुआ मिला मासू चिन्नाई में जैल अलिता के समारक पर पहुची अभी नेत्री कंगना रनाओत पूर्व मुख्य मंत्री को दीश रधान जली पैपर आसी पर भढ़के कई सितारे सोशल मीडिया पर पोस्ट कर कहा सेलिब्रिटी की मौथ तमाशा ही रहेगी रिशी कपूर की बर्थ अनिवर्सरी पर इमोशनल हुई बेटी रिधमा वोली आपको बहुत मिस करते हैं